नमस्कार दोस्तों रसोई किचन में आपका स्वागत है आज हम बनाने जा रहे हैं मसाला चीज मैगी यह सिर्फ 5 मिनट में बनकर तयार हो जाती है बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में चलिए बनाते हैं इसमें हम डालेंगे एक लीटर पानी क्यूंकि हम दो मैगी का पाउज लेंगे आप देख सकते हैं पानी को हम रख दियें कड़ाई में उसी में हम मैगी को तोड़कर डाल देंगे यह बहुत ही असान है बनाना तो आप इसको जरूर बनाए चीज मैगी मैगी का मसाला भी डाल देएंगे दोनों से टांते हैं इसको अच्छे से मिक्स करेंगे पानी अभी गरम नहीं है गैस जादिए है आप इसमें डालेंगे सॉस यह चार टेबल इस्पून सॉस है यह घर की बनी हुई सॉस है यह हम चिली सॉस डाल देंगे एक टेबल इस्पून यूंकि मसाले इसमें जो है थोड़े से तीखे रहते हैं तो आप अपने स्वाद अनुसार तीखा करें इसमें हरी मिर्च भी तीखा कर 2 जीरा डाल देंगे एक चॉथाई चम्मचा गरम मसाला 1 चम्मच नमक-सْWAAधा अनुसार अच्छे से इनको मिक्स कर देंगे अच्छे से इसको मिक्स करके छोड़ देंगे पकने के कलिए जब इसमें अच्छी उबाल आ जाए उसके पाद हम इसमें डालेंगे एक चौथाई कप मटर यह मटर घर की ही इस्टोर की हुई है तो अगर आपके पास नहीं है तो आप ना डालें मुमपली के दाने भी आप डाल सकते हैं मटर हमने डाल दिया है यह हमज़ी चीज सॉस लेंगे धर की अबनीओ बंब की आप यसको ज़रूर डालें इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है क्योंकि चीज मैगी है तो आप इसको ज़रूर डहीं अच्छे से हमने चीज को मिक् बन चुकी है इसको परोस लेते हैं गरम गरम ही इस मैगी को खाएं बहुत ही टेस्टी लगता है यह हम लेंगे प्रोसेस चीज इसको उपर से डाल देंगे जो पिच्चे में डाली जाती है चीज वही वाली है यह उपर से सॉस डाल देंगे हरा धनिया इस से हमारी मेगी जो है देखने में सुन्दल लगेगी खाने में यह टेश्टी बहुत ही है तो आप इसको इंज्वाय करें आप देख सकते हैं किनी बड़ी हमारी चीज मेगी बनकर तयार हुई है बहुत ही कर दो कि एंज्वारी चीज में से बख़ हैं से सटे हांपो ही है जब हुआ है